जैहिंद आज आपको हम नारियल की पौधे कैसे लगाए जाते हैं और अपने यहां हो पाते हैं या नहीं इसकी मैं जनकारी देने जा रहा हूँ जैसा आप देख पा रहे हैं ये है नारियल का पौधा ये नारियल का पौधा उच्छ स्रेनी का ये है पौधा ये ये जो देख पा रहे हैं लाल डंडे वाले ये किरला वराइटी का ये नारियल है और ये नारियल जो आप देख रहे हैं ये हरा डंडा हरा डंडल है ये ठंड और घरम होते हैं यह दोनों जगा में सेट कर जाते हैं आपने यहां बिहार में नार्यल लाल डंडे वाले पर ही असानी से यह लग जाते हैं और तीन साल में यह फल देना चालू कर देते हैं इस नारियल के पोधे के साथ आप अद्रक, हल्दी, गोल्मिरिच, इत्यादी मसाला का आप खेती कर सकते हैं ये नारियल की पोधा लगाने से पहले आप उस जवा को धाई बाई दो फिट गढ़्धा खोद ले और दो दिन छोड़ दें गढ़्धा को छोड़ दें और वो धुब के कारण उसमें जो कीरे रहेंगे वो मर जाएंगे अग दो दिन के बाद आप उसमें बर्वी कंपोस्ट या गोबर का सरह हुआ खादो सो आप देकर इस नारियल को पोधे लगा सकते हैं और उच कमाई कर सकते हैं इस पौधा में ज्यादा कि खेती जैसा टेंसन नहीं है इसमें मैं सब करना और अब एक यह लगा दीजिए और तीन महिना तक टेख सबदा करके-पानी बस पानी इसे चाहिए शिचाय करते रहे करें और इस से अब तीन साल के बाद इसे मुनाफ़ी कमारे यह ये नारियल के पौधा मेरे नरसरी न्यूपटना नरसरी में उपलाब्द है मेरा शंपर्क सुत्र है 930864601 यह पौधा आपको 100 रुपया में यहां उपलाब्द है ये नारियल के पौधे से आप यह जो आप यह देख रहे हैं यह हम लोग अपना जारू लगता है इसी के सीख निकाल कर जारू बनाया जाता है। यह दो फायदे हुए, एक तो हम फल बेच लेंगे, फल इसका सुखा फल भी विखता है और यह सरने का टेंशन भी कम रहता है। यह जल्दे खराब भी यह फल नहीं होता है। पहला कि कच्चा इसको डाब में बेच सकते हैं, दूसरा कि सुखाकर इसे आप रख सकते हैं और बाद में भी बिख्री कर सकते हैं यह जल्दिभाजी वाला धंधा नहीं है कि यह सड़ जाएगा गल जाएगा तुर्णत हटाओ यह आराम से आप मार्केट जिस्से में तेज हो आराम से बेचिए और उच कमाई कीजिए अच् कीजिए लोग कमाँ परफ्फुल हो रहे हैं कि किरला बेगारे में तो नार्येल की खेती से ही लोग अच्छे आमदानी करते हैं o जो इस नार्येल की पोधों को आप लगाकर एक कठा जमिन में आप इस नारेल को पौधों को पचास पौधे लगा सकते हैं और ये पौधे तीन साल में आपको फलन देना चालू हो जाएंगी कि दोस्तों जे धन्यवाद वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और मेरे चैनल को क्रिप्या सब्सक्राइब करते रहें और भी जनकारी प्राप्त करने के लिए वेल आइकन को दवाना मत भूलें जे धन्यवाद जय हिंद